नमस्कार, मैं अनुज तिवारी Pariksha Plus के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आप सभी का एक बार हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। इस सेशन में सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट बात हम करने वाले हैं वो है RO ARO को लेकर के, RO and ARO को लेके। और इसमें हम क्या बात करने वाले हैं ये एक बार मैं आप सबसे पहले बताना चाहूँगा, क्योंकि अमूमन एक क्लास में सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है वो ये है कि सर RO ARO को लेकर के ट्रेंड क्या है, उसके सब्जेक्ट कैसे हैं और कहाँ से कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और सबसे खास बात है, यहाँ पे मैं उन्हीं क्वेश्चंस को कवर करने वाला हूँ जो मुझे अपने क्लास में जनरली पूछे जाते हैं या देखने को मुझे मिला है। उनमें से कुछ क्वेश्चंस मैं नोट किया हुआ हूँ जो आपके क्वेरीज हैं, वहीं पे मैं सॉर्ट आउट करने की कोशिश करूँगा। यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस आपके पूछे गए हैं RO ARO को लेकर के, वो एक क्वेश्चन है आपका सबसे इम्पॉर्टेंट है NCERT को लेकर के, इस पे मैं चर्चा करूंगा। एक पेट को लेकर के है कि क्या पेट का RO ARO से कुछ लेना देना है या नहीं लेना देना है, इस पे एक बार हम चर्चा करेंगे। और एक सबसे खास बात है कि सर इसका सिलेबस क्या है और सिलेबस के साथ में सर इसका ट्रेंड क्या है। सबसे इम्पॉर्टेंट है कि एग्ज़ाम का ट्रेंड एनालिसिस कैसा है वो हम जान जाएं, और अगर एक बार हमारा कट ऑफ भी हमें पता हो तो हमें ये पता चल जाएगा कि हमें किस लेवल तक खुद को लेकर जाना है, ठीक है। और एक सबसे खास बात जो अभी तक मेरे सामने मुझे देखने को मिला है क्वेश्चन, वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि Pariksha Plus इसके लिए क्या कर रही है। मतलब कि जैसे जितने भी क्लासेस हैं Pariksha Plus ऑलरेडी अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है, तो RO ARO को लेकर के Pariksha Plus की क्या रणनीति है, इस पे हम एक बार विचार विमर्श करते हैं, ठीक। तो सबसे पहले मैं एक एक क्वेश्चन जो आपके हैं उन्हें कवर करना चाहूँगा। NCERT को मैं अभी होल्ड करता हूँ, पहले मैं पेट से बात कर रहा हूँ। मैक्सिमम क्वेश्चन यही पूछा जा रहा है कि सर क्या RO ARO के लिए पेट इंपॉर्टेंट है? जी नहीं मेरे दोस्त, पेट बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है। UPSSC पेट को कंडक्ट करवाती है और RO ARO UPPCS conduct करवाती है। तो सिंपल सा है, अगर दोनों को कंडक्ट कराने का कमीशन अलग है तो सिंपल सी बात है कि दोनों एग्जाम का सिलेबस अलग होगा, रणनीति अलग होगी और दोनों एक दूसरे से किसी भी प्रकार से संबंधित नहीं होंगे। तो पेट अलग है, पेट के अंतर्गत आप UPSSC की सारी भर्तियां देखेंगे और जो RO ARO है ये आपको PCS के थ्रू या यूपी के जो कमीशन है वो कराती है। जैसे अभी साथ ही में एक एग्जाम आने वाला, एक फॉर्म आने वाला है जिसकी तैयारी ऑलरेडी Pariksha Plus करवा रही है, वो है खंड शिक्षा अधिकारी की, जो ठीक ठाक भर्ती है, एक अच्छी जॉब है, वो आपका यूपी कमीशन करवाएगा। साथ ही में अगर आप देखेंगे RO ARO ये भी आपका यूपी कमीशन करवाता है और PCS भी यूपी कमीशन ही करवाता है। तो एक आपका जो आंसर है पहला कि पेट का RO ARO से कोई लेना देना नहीं है।
हम बात करते हैं सिलेबस की। देखिएगा, सिलेबस को लेकर के ऑलरेडी आशीष सर ने एक डिटेल्ड वीडियो आपके साथ शेयर किया है। सो अगर आपने उस क्लास को अभी नहीं लिया है तो एक बार आप उसे देख सकते हैं, वहाँ पे बहुत विस्तृत चर्चा सिलेबस को लेकर किया गया है। लेकिन फिर भी यहाँ पे अगर मैं ट्रेंड एनालिसिस की बात कर रहा हूँ और इसी के साथ में अगर मैं आप यहाँ पे स्ट्रेटजी की बात करूँगा, इस पे हमारा ज़्यादा फोकस होगा ट्रेंड एनालिसिस और स्ट्रेटजी को लेकर के। लेकिन फिर भी एक बार हम सिलेबस पे भी नज़र डालेंगे तो देखते हैं कि हमारा सिलेबस कैसा है। अगर मैं सिलेबस की बात करूँ, आपके सामने है, सिंपल सा है। समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी की मैं प्रारंभिक परीक्षा की बात कर रहा हूं। यहाँ पे अभी मैं आपके साथ मेंस को लेकर के कोई भी चर्चा नहीं कर रहा हूं, ठीक है। अगर मैं बात करूं तो ये है आपका सिलेबस प्रथम प्रश्न पत्र। मतलब क्या है कि समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी में आपको दो प्रश्न पत्र देखने को मिलते हैं। पहला आपका एक हिंदी देखने को मिलता है और एक जीएस देखने को मिलता है। तो हिंदी में आपके 6 टॉपिक हैं और उन 6 टॉपिक से आपके 60 प्रश्न पूछे जाते हैं। और जीएस में ये आपके कुछ सब्जेक्ट्स हैं, यहाँ से आपके 140 या 140 प्रश्न पूछे जाते हैं। उसमें से अगर मैं बात करूं जीएस फर्स्ट पेपर की, आपका सामान्य विज्ञान है, भारत का इतिहास है, राष्ट्रीय आंदोलन, राज्य व्यवस्था, कृषि वाणिज्य एवं व्यापार, जनसंख्या पर्यावरण एवं नगरीकरण, विश्व एवं भारत का भूगोल, सामाजिक मुद्दे, सामान्य बौद्धिक क्षमता और उत्तर प्रदेश से संबंधित शिक्षा, संस्कृति, कृषि, उद्योग, व्यापार और जो मिसलेनियस टर्म्स हैं, I mean जिसे आप यूपी स्पेशल के नाम से जानते हैं, ये कुछ सब्जेक्ट हैं जो आपका कमीशन आपसे पूछता है। देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, इस पे आप एक बार ध्यान देंगे तो मैं इसे और सिंप्लीफाई करूं तो सिंपल सा कि आपको हिस्ट्री कहा जा रहा है, आपको जियोग्राफी कहा जा रहा है, पॉलिटी कहा जा रहा है, इकोनॉमी कहा जा रहा है और इकोनॉमी के साथ में इन्वायरमेंट कहा जा रहा है और इन्वायरमेंट के साथ में एक सबसे इंपॉर्टेंट है आपका सीए करंट अफेयर। और मैं बात करूं तो आपका जो यूपी स्पेशल है, ये चीज़ें आपको देखने को यहाँ पे मिलती हैं। और एक आपका जो मैथ वाला पोर्शन है या जो आपके थोड़ी बहुत मेंटल एबिलिटी को लेकर के है, वो भी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। सो यही सारी चीज़ें यहाँ पे आपसे कही जा रही हैं कि ये आपका जीएस फर्स्ट पेपर का सिलेबस है। और इसके बाद हम हिंदी पे बात कर लेंगे कि हिंदी में हमें कौन कौन से टॉपिक्स देखने को मिलते हैं। मैं आगे ट्रेंड को लेके बात करूंगा, बट लेकिन अगर एक बार आपको सिलेबस भी पता हो तो ट्रेंड एनालिसिस करना बहुत ज़्यादा आसान आपके लिए हो जाएगा।
अगर मैं हिंदी की बात करूं तो आपका सेकंड पेपर है हिंदी का, और यहाँ पे आपको 60 क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। और एक चीज़ मैं बताऊं, ओवरऑल यहाँ पे आपको 140 क्वेश्चन जीएस के, 60 क्वेश्चंस हिंदी के, टोटल आपको 200 क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। और जो आपके ईच क्वेश्चन की मैं बात करूं, ईच क्वेश्चंस आपके 1.33 नंबर्स के देखने को आपको मिल जाते हैं, ठीक है। सो हिंदी की मैं बात करूं तो हिंदी में मैंने कहा सिर्फ 6 टॉपिक्स हैं आपके। एक है आपका विलोम, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, I mean एक शब्द का मतलब है कि अनेकार्थी शब्द टाइप्स क्या क्वेश्चंस होते हैं, विशेष एवं विशेषण के हैं, वाक्य एवं वर्तनी शुद्ध को लेके तद्भव तत्सम, और आपका जो पर्यायवाची है, सिर्फ जो मतलब यूं कहूँ हिंदी में तो जो वोकैबुलरी पैटर्न है, यहाँ पे सिर्फ वोकैबुलरी पैटर्न को ही फॉलो किया गया है। और एक सबसे खास बात है कि समीक्षा अधिकारी में हिंदी का एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है। हम ये आगे स्ट्रेटजी पे बात करेंगे। तो ये आपका कुछ सिलेबस है। अब मेरे दोस्त अगर सिलेबस पता चल गया है तो अगर हमें ट्रेंड पता चल जाए तो हो सकता है हम एक स्टेप और आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है। अगर हम बात करते हैं इनके ट्रेंड एनालिसिस की, तो ये अभी तक का इनका कुछ विगत 3 वर्षों का ट्रेंड है। ये मैंने सीक्वेंस वाइज आपको बताने की कोशिश की है जिससे आपको पता हो कि पर सब्जेक्ट का हिस्सा कितना है। और एक बात मेरे दोस्त, अगर पर सब्जेक्ट का हिस्सा पता है तो ये आपको पता होगा हमें किसको कितनी ज़्यादा वैल्यू देनी है। वहीं पे अगर मैं सबसे पहले इतिहास की बात करूं तो इतिहास में प्राचीन, मध्य और आधुनिक, ये हम 3 इतिहास देखते हैं। विश्व इतिहास का यहाँ सच एज कोई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल नहीं है। अगर आप UPPCS and UPSC mains देते हैं वहाँ पे आपको वर्ल्ड हिस्ट्री देखने को मिलता है। वहीं पे अगर मैं बात करूं 2016 का पेपर एक बार कैंसिल हुआ है, फिर री एग्जाम हुआ है। वहाँ की अगर मैं बात करूं तो 2 से 3 प्रश्न आपके प्राचीन इतिहास से पूछे गए हैं, 4 आपके मध्यकाल, और अगर वहीं मैं आधुनिक की बात करूं तो आधुनिक से नेट 16 क्वेश्चन हमें देखने को मिले हैं। और overall less or more than हमें 20 से 23 क्वेश्चन देखने को मिला या 20 टू 23 क्वेश्चन देखने को मिला है। मैं यहाँ पे लिखता हूँ कि ओवरऑल इतिहास से हर साल आपको 20 से 22 क्वेश्चन देखने को मिलेगा। ये फिक्स पैटर्न है, यूपी कमीशन इसी पैटर्न को फॉलो करती है। एक चीज़ मैं बताऊँ कि चाहे RO ARO हो या PCS हो, दोनों का सिलेबस लगभग अमूमन सेम पढ़ना है, लगभग क्वेश्चन ऑफ नेचर भी सेम है। हाँ, कट ऑफ को लेके थोड़ा आगे पीछे होता रहता है, बट कट ऑफ भी सेम अप्रॉक्स जाती है। मेंस में हमें चेंजिंग्स देखने को मिलते हैं, ठीक है।
वहीं पे अगर मैं 2017 की बात करूं तो 2017 में 4 प्रश्न प्राचीन से है, 8 प्रश्न आपका मध्यकाल से है और 10 प्रश्न आपको आधुनिक से देखने को मिलेगा। यहाँ भी अप्रॉक्स 20-22 क्वेश्चन के आसपास पूछा गया है। और अगर मैं 2021 की बात करूं जो 5 दिसंबर को कंडक्ट कराया गया है, सेम पैटर्न वहां भी है, 4, 16 और 12, ओवरऑल 22 क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं इतिहास में। अगर मैं यूपी स्पेशल की बात करूं तो यूपी स्पेशल का सच एज इंडिया अपने यूपी में बहुत ज़्यादा रोल नहीं है, क्योंकि मुझे नहीं समझ में आता कि जैसे अदर स्टेट वाले इतना ज़्यादा प्रायोरिटी अपने स्पेशल्स को देखते हैं। राजस्थान का 1/3 आपको क्या देखने मिलेगा, राजस्थान स्पेशल। बिहार का भी सेम है। अगर आप छत्तीसगढ़ झारखंड को देखेंगे वहाँ तो पेपर ही अलग है स्पेशल का, और एमपी वाले भी अपने स्पेशल को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं। बट हमारी सरकार पता नहीं क्यों या हमारा कमीशन पता नहीं क्यों यूपी स्पेशल को इतना ज़्यादा वैल्यू नहीं देता है। फिर भी हमें मिसलेनियस टाइप के 13 क्वेश्चन 16 में मिले हैं, 19 क्वेश्चन आपको मिले हैं 17 में, और 12 क्वेश्चन के आसपास आपको देखने को मिल जाता है 2021 में। वहीं मैं साइंस की बात करूं तो मैं यहाँ पे लिख देता हूं साइंस भी आपको अप्रॉक्स 18 ±2 देखने को मिला है हर साल, वो भौतिक विज्ञान हो, रसायन विज्ञान हो और जीव विज्ञान हो। जीव विज्ञान सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अगर मैं बात करूं 2016 वाले की तो 2 प्रश्न तो भौतिक से हैं, रसायन से यहाँ भले ही 5 पूछा गया है, लेकिन जीव विज्ञान से 3 प्रश्न, लेकिन प्रेजेंट टाइम का जो अभी का पैटर्न है बायोलॉजी का सबसे ज़्यादा वेटेज है। और यहाँ से अप्रॉक्स अगर आप देखेंगे RO ARO में या PCS में तो लगभग ±10 क्वेश्चन या ±2 हमें देखने को मिलता है, मतलब 10 से 8 या 12 भी हो जाता है। बायोलॉजी से सबसे ज़्यादा वेटेज दिया गया है। वहीं पे अगर मैं बात करूं 17 की तो 5 प्रश्न भौतिक से है, वहीं पे मैं बात करूं 2 प्रश्न केमिस्ट्री से है, और बायोलॉजी की मैं बात करूं तो 10 प्रश्न आपके बायोलॉजी से हमें देखने को मिलते हैं। वहीं पे 21 का भी सेम पैटर्न है, यहाँ पे हमें साइंस से ओवरऑल 16 प्रश्न देखने को मिले हैं, लेकिन आप देखेंगे कि सबसे ज़्यादा बायोलॉजी का हमें देखने को मिला है। अर्थव्यवस्था की मैं बात करूं तो 2016 वाले में 13 प्रश्न, 2017 वाले में 14 प्रश्न और 2021 वाले में आपको कितने प्रश्न देखने को मिले हैं, 12 प्रश्न। अगर मैं 2021 के पीसीएस की मैं बात करूं, क्षमा चाहूंगा 2022 के पीसीएस की मैं बात करूं तो आप देखेंगे कि इन्होंने इकोनॉमी का ऐसा हाल किया है कि लगता है कि आने वाले 2-3 सालों में इकोनॉमी को खोया पाया विभाग में भर्ती कराना पड़ेगा, क्योंकि ये इकोनॉमी को इतना ज़्यादा वैल्यू ही नहीं दे रहे हैं। वहीं अगर आप यूपीएससी को देखेंगे तो जब से मोदी गवर्नमेंट आई है 2014 के बाद या 2014 के बाद से इकोनॉमी के जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस है वो बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। आप देखेंगे जहां पहले 10-12 होते थे वहां फिर 14-15 हुआ, 16-17 हुआ है। और प्रेजेंट लास्ट ईयर की मैं बात करूं और इस साल की मैं बात करूं तो आपको 20 से 22 प्रश्न इकोनॉमी में देखने को मिलेगा, जहां कट ऑफ 45 क्वेश्चंस के ऊपर नहीं जाता है। ठीक है, लेकिन यहाँ ये ट्रेंड नहीं, इकोनॉमी को ये क्यों नहीं समझते मुझे नहीं पता। सामान्य बौद्धिक क्षमता की बात करूं, जो मैथ वाला पैटर्न है वहां पे फिक्स है कि आपको 15 प्रश्न देखने को मिल जाता है और बहुत आसान होता है। अगर आप थोड़ा बहुत भी कॉमन सेंस पे बात करेंगे तो तो सिंपल सी बात है कि यहाँ पे आपको इजीली करने में आप सक्षम होंगे। वहीं पे मिसलेनियर की भी मैं बात करूँ तो वो भी आपको देखने को मिल जाता है। अगर मैं भूगोल की बात करूँ तो भारत एवं विश्व के भूगोल में ओवरऑल ये भी आपको 15 ±2 क्वेश्चन हमें देखने को मिलता है। आप देखेंगे कि भारत के भूगोल को ज़्यादा वेटेज दिया गया है और विश्व के भूगोल को अपेक्षाकृत कम वेटेज यहाँ पे दिया गया है। फिर भी आप देखेंगे तो 11 प्रश्न, 13 प्रश्न या 14 प्रश्न, लेकिन फिर भी 15 ±2 के तौर पे हमें ज्योग्राफी को देखने को मिलता है। वहीं करंट अफेयर की बात करूँ तो करंट अफेयर का जो वेटेज है वो बढ़ रहा है। 2016 वाले में आप देखेंगे तो 25 प्रश्न, 2017 में 9 प्रश्न और 2000 मैं बात करूँ 21 वाले में तो 18 प्रश्न देखने को मिला है। लेकिन फिर भी ये एन अप्रॉक्स जो अभी ट्रेंड है 20 ±2 के तौर पे हमें करंट अफेयर देखने को मिलता है। पॉलिटी की मैं बात करूं तो पॉलिटी 10 क्वेश्चन पूछा गया 16 में, 7 क्वेश्चन पूछा गया है 17 वाले में और 21 की मैं बात करूं तो 9 प्रश्न पूछा गया है। फिर भी राज्य व्यवस्था में आपको ±10 ±3 क्वेश्चन देखने को मिल जाता है। वहीं अगर आप पीसीएस में हैं तो अप्रॉक्स 15 ±2 देखने को मिलता है। पर्यावरण की मैं बात करूं तो पर्यावरण पहले थोड़ा कम क्वेश्चंस पूछा गया है, 16 में 4 है, 17 में 7 है, लेकिन प्रेजेंट टाइम में जो इन्वायरमेंट के क्वेश्चन है उनका वेटेज बढ़ रहा है और ये अप्रॉक्स लगभग मान के चलिए 12 ±2 के तौर पे हमें देखने को मिलता है। एक चीज़ और मेरे दोस्त, अगर मैं जियोग्राफी की बात करूं और इसी के साथ मैं इन्वायरमेंट या ईवीएस की बात करूं तो इन दोनों को मिला करके मान के चलिए कि 30 ±5 क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है। वहीं पे एग्रीकल्चर की मैं बात करूं तो एग्रीकल्चर ये सबसे ज़्यादा आपका इकोनॉमी वाले सेक्शन में पूछा जाता है। तो आप देखेंगे कि 2016 वाले में 7 प्रश्न पूछा गया है, 17 में 7 और 2021 वाले में हमें 4 प्रश्न देखने को अमूमन मिले हैं। तो ये कुछ एक ट्रेंड एनालिसिस है, ये फिक्स पैटर्न है कि किस साल कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं और ये बहुत ज़्यादा चेंजिंग्स भी नहीं होता। हिस्ट्री 20 से 22 क्वेश्चन पूछना है तो पूछेंगे, पॉलिटी को 13 ±2 पूछना है तो ये पूछेंगे, जियोग्राफी को अगर आप देखेंगे 30 से 35 के बीच में पूछना है तो ये पूछेंगे। हमें यहाँ बहुत ज़्यादा वोलेटाइल देखने को नहीं मिलता है। वहीं पर अगर मैं कट ऑफ की थोड़ी सी बात करूँ तो ये वो कट ऑफ है जब समीक्षा अधिकारी में निगेटिव मार्किंग नहीं होते थे। मतलब 2018 के बाद से आप देखेंगे निगेटिव मार्किंग को इंक्लूड किया गया है, उससे पहले निगेटिव नहीं होते तो कट ऑफ बहुत ज़्यादा जाते थे। सामान्य वर्ग की मैं बात करूं तो 148 नंबर है। ओबीसी और जनरल कट ऑफ लगभग अमूमन सेम ही रहता है, एक आध नंबर आगे पीछे होता है, बट बहुत ज़्यादा हमें इस पर माइंड नहीं करना। महिलाओं की मैं बात करूं तो 132 नंबर के आसपास है, अनुसूचित जात 121 और अनुसूचित जनजाति की मैं बात करूं तो 117 नंबर के आसपास का ये कट ऑफ आपके सामने रहा है। वहीं पे अगर मैं बात करूं 2017 वाले की तो सामान्य वर्ग का 122, ओबीसी का भी 122 के आसपास है, महिलाओं का 112, अनुसूचित जाति 105 और अनुसूचित जनजाति का हमें 84 क्वेश्चन अपेक्षाकृत कम देखने को मिलता है, बट इस बार थोड़ा ज्यादा का अनुमान है।
सो अगर मैं इस साल की बात करूं, अभी ये पेंडिंग है, पेंडिंग का मतलब है फाइनल नहीं हुआ है, बट जो प्रोडक्शन किया जा रहा है उस आधार पे मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं। 2021 RO ARO का ये पहला ऐसा एग्जाम हुआ है जिसमें निगेटिव मार्किंग को इंक्लूड किया गया है। सामान्य वर्ग की मैं बात करूं तो ऐसा कहा जा रहा है कि शायद 125 से 128 नंबर के आसपास, या मैं बात करूं क्वेश्चंस की तो 92 से लेकर के और 95 क्वेश्चंस के अप्रॉक्स ये कट ऑफ रहने का अनुमान व्यक्त किया जा रहा है, क्योंकि अभी फाइनल सिलेक्शन या फाइनल ये जो प्रक्रिया है नहीं हो पाई है, इसलिए कंप्लीटली कमीशन ने भी इस पर भी कोई रिस्पॉन्ड नहीं दिया है। ओबीसी का भी लगभग सेम ही है, 122 से 126 के आसपास, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं देखने को मिलता। महिलाओं का 113 से 117 के बीच, और अनुसूचित जातियों की मैं बात करूं तो 105 से 112, और वहीं अनुसूचित जनजाति का लगभग 92 से और 102 के बीच हमें ये कट ऑफ देखने को मिली है। सो मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था कि हम किस पे बात करेंगे, हम बात करेंगे सिलेबस के बाद में ट्रेंड एनालिसिस की। तो मेरे दोस्त ट्रेंड एनालिसिस मैं आपको बता चुका हूं कि ट्रेंड एनालिसिस क्या है, एग्जाम का कितने क्वेश्चंस कहां से पूछे जा रहे हैं। अब अगर ये पता चल जाए और कट ऑफ पता चल जाए तो सिंपल सा है कि मैं 3 स्टेप को क्रॉस कर चुका हूं और अब हमें एक्सेलरेटर पे पैर रखना है और अपनी गाड़ी को स्टार्ट करना है, मतलब हमें अपनी तैयारी को स्टार्ट करना है। एक बात हमेशा याद रखिएगा कि युद्ध की रणनीति कभी भी युद्ध के मैदान में नहीं बनती, हमेशा सेनापति के तंबू में बनती है। और सेनापति का तंबू मतलब आपका अपना कमरा है और आपको अपने कमरे में ये स्ट्रेटजी को बनाना है, डिट्टो यही नहीं जिसमें आप कंफर्ट हो वो आप फॉलो करने की कोशिश करिए। एक चीज़ और, कट ऑफ के बाद में हमारी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए ये मैं बात करता हूँ, फिर Pariksha Plus की क्या स्ट्रेटजी है ये मैं आपसे बात करूंगा। अगर मैं स्ट्रेटजी की बात करूं कि इस एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए या अपने आप को सेफ जोन में रखने के लिए क्या करना चाहिए, तो मैं सिर्फ दो ही चीज़ कह पाऊंगा। स्ट्रेटजी हमेशा दो चीज़ों पे फोकस होती है या दो चीज़ों पे ध्यान देके बनानी चाहिए। पहला है आपका स्ट्रेंथ और दूसरा है आपका वीकनेस। जब तक आपको स्ट्रेंथ और वीकनेस नहीं पता होगा आपकी स्ट्रेटजी कैसी है ये कोई नहीं कह सकता। किसी भी टॉपर को फॉलो करने से पहले ज़रूरी है कि आप उसको समझे, जाने, उसकी स्ट्रेटजी को तभी आप फॉलो कर सकते हैं। एक चीज़ और, आप कितने बेहतर हैं किस सब्जेक्ट में ये आपको पता है, और आपका सब्जेक्ट कौन सा वीक है या कौन सा अच्छा है ये सिर्फ आप ही को पता है। तो स्ट्रेटजी भी आपकी खुद की होनी चाहिए। हो सकता है कि अगर मेरी पॉलिटी अच्छी है, मेरी इकोनॉमी बहुत अच्छी है, मेरी हिस्ट्री अच्छी है, तो हो सकता है मेरा करंट अफेयर ना अच्छा हो, ठीक। बट कोई ज़रूरी नहीं कि मेरा करंट अफेयर नहीं अच्छा तो आपका भी नहीं अच्छा होगा, हो सकता है आपका बहुत अच्छा हो, ठीक है।
सो स्ट्रेटजी आपकी खुद की होनी चाहिए, पहली चीज़। नोट्स आपका खुद का होना चाहिए, किसी टॉपर का नहीं होना चाहिए, क्योंकि टॉपर नोट्स अपने अकॉर्डिंग बनाता है, आपके अकॉर्डिंग नहीं बनाता। एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए कोई एक टॉपर है, उसने ईवीएस का एक नोट्स बनाया है इन्वायरमेंट का, और उसने इन्वायरमेंट से रिलेटेड सपोज that protocols को नोट कर रखे हैं। मान लीजिए Kyoto protocol, Cartagena protocol, Montreal protocol, Nagoya protocol, ये चार प्रोटोकॉल है जो इंपॉर्टेंट है इन्वायरमेंट को लेकर। बट एक बात बताइए कि टॉपर को ऑलरेडी दो पहले से पता है और दो वो भूल जा रहा है, तो जो उसको पता है वो अपने यहाँ पे नोट करेगा, जो भूल जा रहा है वो कॉपी पे नोट करेगा। बट आपने ये नहीं पढ़ा है उसका, आपने उसकी कॉपी पे पढ़ा है, बट उसको चारों पता है और आपको सिर्फ दो ही पता चलेगा। इसीलिए टॉपर के नोट्स को मत फॉलो करिए, आप अपने नोट्स को फॉलो करिए, अपने स्ट्रेंथ और वीकनेस के आधार पे आप अपने स्ट्रेटजी को बनाइए, पहली चीज़। दूसरी चीज़, एक सबसे ज़्यादा क्वेश्चन मेरे से क्लास में पूछा जा रहा है, जैसे कि जब मैं इकोनॉमी पढ़ाता हूँ या हिस्ट्री भी मैं पढ़ाता हूँ पीजीटी वालों को, तो सबसे खास बात है कि सर एनसीईआरटी अगर मैं ना पढ़ूं या नहीं पढ़ पाया हूं तो मैं क्या करूं या तैयारी कैसे बढ़ाऊं। एक बात बताओ मेरे दोस्त, किस बेवकूफ़ ने आपसे कहा है कि एनसीईआरटी नहीं पढ़ोगे तो सिलेक्शन नहीं होगा? क्या ये कोई मतलब एक एंटीबायोटिक है कि नहीं इसको पहले आपको लेना है तभी जाके सिलेक्शन होगा? ऐसा नहीं है। एनसीईआरटी अगर आपने नहीं भी पढ़ा है तो मत पढ़िए, मैं ओपनली कह रहा हूँ मत पढ़िए। अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है, बेस क्लियर है, तो एनसीईआरटी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है और डरने की भी ज़रूरत नहीं है। अगर आपका कोई दोस्त पूछे एनसीईआरटी नहीं पढ़ा, भाई बोल दो नहीं पढ़ा, जो करना है कर लो, मैंने एनसीईआरटी नहीं पढ़ा है, ठीक है, कॉन्सेप्ट क्लियर है। कुछ पूछे कह दो मैं जानता ही नहीं हूँ, आप जानते तो भी कहिए मैं नहीं जानता, इससे आपके अंदर फ्रस्ट्रेशन नहीं आएगा, पहली चीज़। क्योंकि अगर आपसे कोई पूछ ले आप ना बता पाए तो एक फ्रस्ट्रेशन आता है, इतना पढ़ा मैं बता नहीं पाया। बिल्कुल भी आप तनाव मत लीजिए, बिल्कुल फ्री होकर के अपनी पढ़ाई करिए। सो एनसीईआरटी अगर आपने नहीं पढ़ा है मत पढ़िए, अगर आपको समझ में आ रहा है तो पढ़िए, तनाव मत लीजिए। आप पहले किसी भी टीचर की क्लास लीजिए, किसी भी टीचर का मतलब है जहां से भी आप पढ़ सकते हैं वहां से पढ़िए। पब्लिक ओपन प्लेटफॉर्म है जैसे यूट्यूब है, वहां से भी अगर आप पढ़ सकते हैं पढ़ लीजिए, कोई तनाव मत। आप उसके बाद में ऑथेंटिक बुक उठाइए, क्लास लीजिए, बुक उठाइए, पढ़ लीजिए। उसके बाद में आप प्रीवियस ईयर के पेपर को देखिए, क्या आप उसे सॉल्व कर पा रहे हैं या नहीं, या आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है वहां तक पहुंच रही है या नहीं। अगर प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो आप उसे सॉल्व करिए, नहीं आ रही तो that's good, बहुत अच्छी बात है। ये आपकी कुछ स्ट्रेटजी को लेकर के हो गया, एनसीईआरटी को लेकर हो गया। नहीं पढ़े हैं मत पढ़िए, तनाव मत लीजिए। ज़रूरी नहीं कि सिलेक्शन के लिए एनसीईआरटी चाहिए। एक बार ध्यान दीजिए, जितने यूट्यूबर बोलते हैं बिना एनसीईआरटी के सिलेक्शन नहीं होगा, सारे टॉपर बोलते हैं एनसीईआरटी के बिना सिलेक्शन नहीं होगा। एक बात बताइए, आखिर ऐसा होता तो सिलेबस में जहां history, geography, polity, economy, environment सारा चीज़ मेंशन किया गया है, वहां पे एक एनसीईआरटी भी लिख दिया जाता। ऐसे ही एनसीईआरटी मतलब एनसीईआरटी भी पढ़ना है आपको, कहीं नहीं लिखा है आपके सिलेबस में, मत पढ़िए, ट्रेडिशनल बुक को फॉलो करिए, ठीक। Pariksha Plus क्या कर रहा है ये मैं आपको बता देता हूँ।
ऑलरेडी Pariksha Plus खंड शिक्षा अधिकारी का बैच लॉन्च कर चुका है, वो सक्सेसफुली रन कर रहा है। हिस्ट्री की वहाँ पे क्लास चल रही है और आपकी इकोनॉमी की क्लास चल रही है। 12 से 1 हिस्ट्री के आसपास आप देखते हैं और भी क्लासेस आपको मिल जाती है देखने के लिए। वहीं पे जीएस फाउंडेशन का भी बैच चलाया जा रहा है, वहाँ पे भी आप देखेंगे तो आपको बहुत सारे क्लासेस प्रोवाइड किए जा रहे हैं, नोट्स भी प्रोवाइड किया गया है। साथ ही में RO ARO को लेकर के अभी यहाँ पे क्या है, RO ARO को लेकर के ये जो बैच लॉन्च किया जा रहा है ये ऑलरेडी एडमिशन स्टार्ट हो चुके हैं। जो 3000 का कोर्स है वो आपको अभी ओनली 599 में ही दिया जा रहा है, मिनिमम प्राइस पे दिया जा रहा है, आप उसका लाभ उठा सकते हैं। यहाँ पे पूरी क्लासेस आपको लाइव दी जाएंगी, कुछ क्लासेस रिकॉर्डेड हो सकती हैं बट 90% या 80% क्लासेस लाइव होंगी। आपको सारा नोट्स दिया जाएगा, प्रैक्टिस सेट भी कराया जाएगा, साथ ही साथ में जो डाउट सेशन है उसकी भी फैसिलिटी आपको प्रोवाइड की जाती है। तो ओवरऑल Pariksha Plus की ये स्ट्रेटजी है, किसको लेके, RO ARO को लेकर के। मंडे से इसकी क्लासेस स्टार्ट की जाएंगी और साथ ही में आप देखेंगे Pariksha Plus के जो कंटेंट है या क्वालिटी है वो सबसे उम्दा लेवल पे आपको देखने को मिलता है। यही रीज़न है कि बहुत सारे बच्चे हैं वो एक बैच परचेज करने के बाद में डिफरेंट डिफरेंट बैच में भी देखने को मिलते हैं। सो ये Pariksha Plus की स्ट्रेटजी है, ये आपकी स्ट्रेटजी होना चाहिए। ट्रेंड एनालिसिस मैंने आपको बता दिया है, सिलेबस मैंने आपको बता दिया है, पेट का कोई संबंध नहीं है, एनसीईआरटी नहीं पढ़े हैं तो मत पढ़िए, तनाव मत लीजिए, और कट ऑफ को लेकर भी मैंने सारी चीज़ें आपको बता दी हैं। तो उम्मीद करता हूं कि ये पूरा एनालिसिस आपके लिए फ़ायदेमंद होगा, यकीनन आपकी जानकारी में थोड़ा और वृद्धि करेगा। और अगर आपको RO ARO को लेकर के कहीं भी कोई प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो आप Pariksha Plus के कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉल कर सकते हैं और जो भी क्वेरीज है आप वहां से रिजॉल्व कर सकते हैं। इवन अगर आप कॉल नहीं कर पा रहे हैं तो जहां से आप इस क्लास को एक्सेस कर रहे हैं नीचे कमेंट बॉक्स में अपने डाउट को ड्रॉप कर दीजिएगा, Pariksha Plus उसे शॉर्ट आउट करने की कोशिश करेगा। चलिए इसी के साथ मैं इस सेशन को एंड करता हूँ, मिलते हैं फिर नेक्स्ट टाइम तक के लिए thank you, जय हिंद।